उत्यप्रिदेश में प्राकृतिक खेती पर आधारिद भारतिय प्राकृतिक खेती प्रनाली कारिक्रम को केंद्रिय मंत्री शिवराथ सिंग चोहान ने संबोधित किया। संकल्प को पूरा करने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। अम्रित के समारें जो सरीर को निरोग रखे हैं। स्वस्तर के प्रसंद रखे हैं। जैसा खाए अन्व ऐसा बने मन ये भी अपने कहारें। अगर हम ऐसी चीज़ां खाएंगे जिसमें अने प्रकार के टीट ना सब्ड़ने होंगे। तो हम सोच सकते हैं कि उसका क्यों सरीर पे असर नहीं होता है। सरीर पे तो होता ही है। उसका मन पे मतलब मन और व्रती पे भी असर होता है। इसलिए आज बहुत गंभीरता के साथी सोचना है। मैं फिर दौरा था। अपने वेग्यानिकों को का मैं अभी नंदन करता हूं। जो परिस्थतियां थी उसमें उनोंने बहुत पहतर काम किया। लेकिन इसके साथ अब ये सोचने की जबवत है। कि उत्पादन बढ़ाते हुए खटाए और ये हो सकता है। अजारी अब तो मैं बेताव हूं नहीं हूं। पूरी छेतर चलना है। क्योंकि मैंने सुनाए देखा नहीं आप सकता है। साही जी मुझे आज और बता रहे थे को पूरी टीम लेके गए थे। क्योंकि आपने प्रियोग करके दिखाएं। बिना केमिकल फट्राइजर के उत्पादन भी पढ़ाया जा सकता है। और गुर्वत का तो अधवित होती है। हम मेरे तुमों में पानी आ रहे हैं साही जी जा रहे थे। कि आप किया जो फल है सब्जियां उनका स्वाद उनकी सुगंध बिलकुल अलब हो गई। तो यह प्रियोग करके बैठे है। यह कि तो सद्धान्तिक विचारक नहीं है। इन्हें अपनी दो सो एकर जमीन में कुलू छेतर में जो प्रियोग किये हैं। आज वो हमारे लिए मार्ग दर्सन का काम करेगा। और इसलिए अप समय आगया है। प्रधान मंत्री जी की तरफ मैं जाना हूँ। उनके मन में इस संक्र का कि किसी भी कीमत पर धर्टी को बचाना चाहिए है। जब मैं मुक्र मंत्री था तो उनने मुझे का था कि एक एक ऐसी नाइट का बने। कि जिसमें जिसका मंचन करें जिसमें धर्टी मां कह रही है। मुझे बचाओ कितना केमिकल डालोगे। तो धर्टी मांता को भी बचाना है। धर्टी बचेगी तो हम बचेगे। पूड़ा करने में हम वोई कसम नहीं छोड़ेंगे फरिस्त्रम की पराता है और फरिस्त्रम की परसी